और यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न है कि अम्लीय वर्षा के कारक होते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि अम्लीय वर्षा का जो मुख्य कारण होते हैं वह एनओ टू और एसओ टू के मिश्रण होते हैं। याद रखिएगा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों, इसे पता चलेगा कि आपकी तैयारी कितनी मजबूत हुई है। अगर आपका रिजल्ट सत्तर में अगर पचास प्लस अगर होता है इस सेशन में तो आपका पैंतीस में पैंतीस आना बिल्कुल ही तय है दोस्तों। यानी कि बोर्ड एग्जाम में आप पैंतीस में पैंतीस कर कर आएगा, ये हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं कि आपका आएगा ही। लाइकेन सूचक होता है, तो लाइकेन जो सूचक होता है वह एस ओ टू प्रदूषण का होता है। याद रखिए ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। इस सेशन में सत्तर ऑब्जेक्टिव होने वाले हैं, तो जरूर एक बार कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों कि कवक और शैवाल के मिश्रण से क्या बनता है, तो कवक और शैवाल के मिश्रण से लाइकेन का निर्माण होता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि मानव साधारणतया ध्वनि तीव्रता सहन कर सकता है, तो इस प्रकार से अगर क्वेश्चन रहेगा कि मानव साधारणतया ध्वनि तीव्रता सहन कर सकता है तो वह बीस से तीस डेसिबल के बीच ही वह ध्वनि सहन कर सकता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सभी क्वेश्चंस इतना महत्वपूर्ण है कि यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट लड़ने वाले हैं, सेम टू सेम यहीं से क्वेश्चन मिलने वाले हैं दोस्तों। और यहाँ प्रश्न पूछ लिया गया है कि निम्न में से किसमें जल परागण होता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि निम्न में से किसमें जल परागण होता है, तो यह हाइड्रिला इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह सही आंसर के साथ राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलिएगा। और यहाँ पे आप प्रश्न को देख रहे होंगे कि trisomy two N plus one के कारण बच्चे मंद बुद्धि के हो जाते हैं, उसे क्या कहते हैं, तो इसे ही हम लोग आसानी से कहते हैं डाउन सिंड्रोम। और इसमें गुण सूत्रों की संख्या जो होती है वह फोर्टी सेवन हो जाती है, यानी कि एक बढ़ जाती है दोस्तों। यानी कि trisomy two N plus one के कारण बच्चे मंद बुद्धि के हो जाते हैं, तो उसे हम लोग डाउन सिंड्रोम के नाम से जानते हैं दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि डीएनए फिंगर प्रिंटिंग निम्न में से क्या है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि डीएनए फिंगर प्रिंटिंग निम्न में से क्या है, तो उम्मीद करते हैं इसका आंसर आप दे दिए होंगे कि डीएनए टाइपिंग और डीएनए प्रोफाइलिंग दोनों होता है। याद रखिए ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि निम्न में से किस डीएनए अणु में प्यूरिन होता है, एडिनिन, साइटोसिन, साइटोसिन, थाइमिन और एडिनिन, गुआनिन और डी है, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे पूछ लिया गया किस डीएनए में डीएनए अणु में प्यूरिन उपस्थित होता है, तो एडिनिन और गुआनिन में इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलिएगा। और यहाँ पे प्रश्न पूछ दिया गया है कि एफ टू संतति की बाह्य लक्षणीय अनुपात अपूर्ण प्रभावता की स्थिति में क्या होता है? जब इस प्रकार से क्वेश्चन रहेगा दोस्तों कि एफ टू संतति की बाह्य लक्षणीय अनुपात अपूर्ण प्रभावता की स्थिति में क्या होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक अनुपात दो अनुपात एक हो जाएगा। और ये क्वेश्चन पूछा जाता है बोर्ड एग्जाम में कि एक क्रॉस के लिए फिनोटिपिक अनुपात कितना होता है, तो एक क्रॉस के लिए जो होता है तीन अनुपात एक होता है। और वहीं दो द्वि क्रॉस के लिए अगर पूछता है बोर्ड एग्जाम में तो नौ अनुपात तीन अनुपात वन होता है, याद रखिएगा फिनोटिपिक अनुपात। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे आप देख रहे हैं नाइन नंबर प्रश्न को कि जैव रिएक्टर अनुकूलतम परिस्थिति में क्या निर्माण करता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि जैव रिएक्टर अनुकूलतम परिस्थिति में क्या निर्माण करता है, उत्पादक, माध्यम, जीव और डी है इनमें से सभी। तो ये सभी का निर्माण करता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। सेशन अच्छी लग रही है तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए जुड़े हों तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि ताइचुंग इनमें से किसकी किस्में हैं, धान की, गेहूं की, मक्का की, ईख की। तो ताइचुंग इनमें से किसकी किस्में होती है, तो यह धान की होती है दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। गेहूं की सोनोरा हो, हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि गर्भाशय किससे संबंधित रखता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि गर्भाशय किससे संबंधित है, तो मादा स्त्री जनन तंत्र से संबंधित है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि इनमें से कौन सी जोड़ी गलत है, ग्वानिन, साइटोसिन, थायमिन, एडेनिन और यहाँ पे थायमिन यूरेसिल और एडेनिन यूरेसिल। तो यहाँ पे कौन सी जोड़ी यहाँ पे गलत गलत यहाँ पे दर्शाया गया है, तो जो थायमिन और यूरेसिल होता है ये बिल्कुल ही गलत है दोस्तों, क्योंकि डीएनए में थाइमिन पाया जाता है और यूरेसिल जो होता है वह होता है यह आरएनए में पाया जाता है। तो याद रखिएगा यही इसका गलत जोड़ी है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे तेरह नौ प्रश्न को देखेंगे कि चरम समुदाय किस क्षेत्र में पाया जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों कि चरम समुदाय किस क्षेत्र में पाया जाता है, तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। संतुलित क्षेत्र में चरम समुदाय पाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों, और लास्ट में जरूर कमेंट कीजिएगा कि सत्तर में आप कितने प्रश्नोत्तर पहले से जानते थे दोस्तों। अगर फिफ्टी प्लस आपका आ रहा है और बोर्ड एग्जाम में, यानी कि इस सेशन में अगर 50 प्लस आ रहा है तो बोर्ड एग्जाम में आप फार कराइएगा, यानी कि पैंतीस में पैंतीस आप कर कराइएगा, पूरे गारंटी के साथ कह सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि डीएनए सांचे पर आरएनए के निर्माण को क्या कहते हैं, तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि डीएनए सांचे पर आरएनए के निर्माण को क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ट्रांसक्रिप्शन, ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि ईस्ट में प्रजनन मुख्यतः किसके माध्यम से होता है? मुकुलन, परागण, विखंडीकरण और डी है इनमें से सभी के द्वारा। तो यहाँ पे ईस्ट में प्रजनन मुख्यतः किसके माध्यम से होता है? उम्मीद करते हैं आपका आंसर आगे होगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा, मुकुलन के द्वारा होता है। और विखंडीकरण के के द्वारा वह पैरामेशियम और अमीबा में संभव हो पाता है। तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि ड्रायोपिथिकस इनमें से किसके अधिक समान थे? तो उम्मीद करते हैं इसका आंसर आप दे दिए होंगे कि ड्रायोपिथिकस इनमें से किसके अधिक समान थे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एप के समान थे दोस्तों। ऑप्शन नंबर दो जो ए है वह सही आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही है तो इसे लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। चैनल पर नए जुड़े हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी तरह से महत्वपूर्ण सेशन आते रहेंगे ताकि बोर्ड एग्जाम में आपसे एक भी प्रश्नोत्तर न छूटे। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि क्षय रोग का संक्रमण मुख्यतः किसके द्वारा होता है? हवा के द्वारा, जल के द्वारा, कीटों के द्वारा और संपर्क के द्वारा। तो क्षय रोग का संक्रमण मुख्यतः किसके द्वारा होता है? उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि ए, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। A is the right answer for this question दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न है कि कुछ रोगों की शीघ्र एवं सही पहचान हेतु हम किसका प्रयोग कर सकते हैं? एलिसा, कल्चर, रसायनों और विश्लेषणात्मक। और तो यहाँ पे प्रश्न है कि कुछ रोगों की शीघ्र एवं सही पहचान हेतु हम किसका प्रयोग कर सकते हैं? तो इसमें हम लोग एलिसा का प्रयोग कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह तो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि एम्पियर जीन किसमें प्रतिरोधक क्षमता विकसित विकसित करता है, यानी कि विकसित करता करने हेतु उत्तरदायी होता है, यानी कि विकसित करने हेतु उत्तरदायी होता है। एम्पियर जीन इनमें से किसमें प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने हेतु उत्तरदायी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी, प्रतिजैविक इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी को बताए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि कार्बनिक जैविक विकास से पूर्ण रासायनिक विकास हुआ था, इसकी अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आएगा ए, ए आई ओपरिन तथा जे बी एस हॉल्डेन द्वारा यह कथन कहा गया कि कार्बनिक जैविक विकास से पूर्व रासायनिक विकास हुआ था, इसकी अवधारणा ए आई ओपरिन और जे बी एस हॉल्डेन के द्वारा कहा गया था। यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है दोस्तों कि वेल वेलिसनेरिया के पुष्प हैं, तो वेलिसनेरिया के पुष्प क्या होते हैं? तो ये जल परागित होते हैं, जल परागित, जो कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी में है, जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों। तो C is the right answer for this questions. और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि पादपों में एम्फीबियन यानी कि उभय स्थानी किसके संबंधित है? तो पादपों में उभय स्थानी किसके संबंधित है? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आएगा ब्रायोफाइट्स, जो कि बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर के साथ राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि बी लिम्फोसाइट का निर्माण कहाँ होता है? बी लिम्फोसाइट कहे या टी लिम्फोसाइट कहे दोस्तों, तो इसका निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। ऑप्शन नंबर जो ए है वह तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो ए है वह सही आंसर के साथ राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे देख रहे हैं प्रश्न को कि अफीम किससे प्राप्त होता है? तो अफीम जब कहेगा दोस्तों अफीम, तो पपावर सोमनीफेरम से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगर वही कहता कि कोकीन किससे प्राप्त होता है तो वह एरिथ्रोजाइलम कोका से प्राप्त होता है, याद रखेगा। तो कोकीन पपावर सोमनीफेरम से और कोकीन जो होता है एरिथ्रोजाइलम कोका से प्राप्त होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि ऐच्छिक जीन के बहुलीकरण हेतु किसका उपयोग कर सकते हैं? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि ऐच्छिक जीन के बहुलीकरण हेतु किसका उपयोग कर सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह पीसीआर विधि का उपयोग कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं कि युग्मक सामान्यतः किस प्रकार के होते हैं। युग्मक आप नाम सुनते ही आपको दो याद आना चाहिए। तो आप जब गुणक जो जोड़ते हैं एक गुणक तो ये दो के बराबर ही होता है, तो हेप्लॉइड इसे कहते हैं, ठीक। तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। जल्दी जल्दी में द्विगुणक नहीं लगा दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे गलत हो जाए हो जाएगा दोस्तों। तो हेप्लॉइड यानी कि एक गुणक होते हैं, एक गुणक कहने का अर्थ है दो, ठीक। दो गुणक कहने का अर्थ है चार, तो चार तो कभी होगा नहीं युग्मक, क्योंकि दो ही इसमें भाग लेते हैं नर और मादा। तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाए हो जाएगा दोस्तों। जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं दोस्तों, यानी कि ये मंजिल पहाड़ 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 है तो हम भी माजी हैं, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ने वाले हैं भी नहीं दोस्तों। सत्तर में सत्तर ऑब्जेक्टिव होने वाले हैं दोस्तों। तो आप बस शिद्दत से इन क्वेश्चंस को अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक। और इसे आप पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा दोस्तों, आप वहां से देखकर प्रैक्टिस कर लीजिएगा। पहले इस सेशन को अच्छे से देख लीजिएगा, उसके बाद जाकर पीडीएफ डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर लेंगे तो हंड्रेड टू हंड्रेड परसेंट आपका याद भी हो जाएगा। तो पीसी कल्चर यानी कि मत्स्य पालन यानी कि मछली पालन किससे संबंधित है? तो मछली तो जाहिर सी बात है जलीय जंतुओं को ही कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और सेरीकल्चर रेशम कीट पालन को से संबंधित है, याद रखिएगा। और यूरेसिल किससे संबंधित है? तो यूरेसिल और थाइमिन होता है, यूरेसिल और थाइमिन। तो यूरेसिल कहेगा जो तो यह आरएनए में उपस्थित रहता है और थाइमिन जो होता है वह डीएनए में उपस्थित रहता है। लेकिन तीन जो होता है यूरेसिल, थाइमिन, एडिनिन, साइटोसिन, ये सभी आरएनए में, और एडिनिन, थाइमिन, साइटोसिन और, और थाइमिन जो होता है ये डीएनए में उपस्थित रहता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे प्रश्न है, थोड़ा सा छोट कर देते हैं। तो प्रश्न है कि प्रोटीन संश्लेषण में दो एमिनो अम्ल के बीच किस प्रकार का बंध पाया जाता है। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि प्रोटीन संश्लेषण में दो एमिनो अम्ल के बीच किस प्रकार का बंध बनता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पेप्टाइड बंध का निर्माण होता है। A is the right answer for this question. आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों। सेशन अच्छी लग रही है तो जरूर लाइक कर दीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न पूछ दिया गया है कि जब किसी उत्परिवर्तन में प्यूरिन के स्थान पर पिरामि-, पिरामिडिन प्रतिस्थापित हो जाए तो इसे क्या कहते हैं। ये दो नंबर के लिए आप रख लीजिए कि जब किसी उत्परिवर्तन में प्यूरिन के स्थान पर पिरामिडिन प्रतिस्थापित हो जाए तो इसे ही हम लोग आसानी से जो कहते हैं दोस्तों, इसे हम लोग ट्रांसवर्सन कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह राइट आंसर हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि जिन परिपक्व बीजों में भ्रूण भ्रूण कोश रहता है उन्हें क्या कहते हैं। तो जिन परिपक्व बीजों में भ्रूण कोश रहता है उसे ही हम लोग आसानी से जो कहते हैं उसे एंडोस्पर्मी कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। खाली यहाँ पे ऑप्शन जो सही है वही को बताया जा रहा है, आपके बीच समय भी बहुत कम लिया जा रहा है, ठीक। तो एक बार जरूर लाइक कर दीजिएगा इस मेहनत को देखते हुए। आप, आपके लिए हम दो दो बजे तक रात तक जग कर मेहनत करते हैं, आपके लिए महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को तैयारी करते हैं कि आपके बीच वही लाया जाए जो आपके लिए अभी के समय मतलब चाहिए तो चाहिए, यानी कि वी वी आई पूर्णतः वी वी आई, तो वही वी वी आई आपके बीच लाया गया है। और यहाँ पे ये प्रश्न देखते हैं आप गोली की तरह उड़ा देंगे दोस्तों कि स्त्री तथा पुरुष के युग्मकों के संलयन से डैश का निर्माण होता है। तो हम कई बार आपके बीच प्रश्नों को डिस्कस किए हैं। तो युग्मनज, युग्मनज यानी कि दो, तो इस पुरुष और स्त्री के युग्मक से संलयन से जाइगोट का निर्माण होता है, यानी कि युग्मनज का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर जो बी है वह तो सही आंसर हो जाएगा। इतना रिवीजन करवा देंगे दोस्तों, इतना रिवीजन कि आप तो गोली की तरह उड़ा देंगे, यानी कि सत्तर ऑब्जेक्टिव रहेगा जिसमें से आपको साठ प्लस क्वेश्चंस का आंसर मालूम रहेगा, ठीक। उसमें से आप बीच बीच के लगाएंगे टिक, बीच बीच के लगाएंगे कि कौन सा टिक लगाएं, एक से लगाएं कि आप दो से लगाएं, यानी कि टिक बीच बीच के लगाएंगे दोस्तों, इतना रिवीजन करवा देंगे दोस्तों। संगर्भता से दूसरे माह के अंत तक भ्रूण में विकसित हो जाते हैं। तो संगर्भता के दूसरे माह के अंत तक भ्रूण में विकसित हो जाते हैं। उसके क्या होते हैं दोस्तों कि उसके पाद और उंगलियां, यानी कि उसके पैर की उंगलियां जो कि है तैयार हो जाती है, यानी विकसित हो जाती है। और यहाँ पे जो देख रहे हैं कि शुक्राणु में क्रोमोसोम पाए जाते हैं, तो शुक्राणु जाहिर सी बात है, शुक्राणु तो ये तो जाहिर सी बात है पुरुषों में पाए जाते हैं, तो पुरुषों में तो एक्स वाई होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह तो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। एक बार जरूर लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और जरूर इसे शेयर जरूर करने का प्रयास कीजिएगा। जरूर एक आदमी अगर एक के पास भी शेयर करता है तो इससे बढ़कर क्या हो सकता है। हमारे लिए तो आप ही सब कुछ हैं, आप सब कुछ हैं तो हम आपके लिए तो बहुत कुछ करना चाहते हैं इससे, इस चैनल के माध्यम से। रिलैक्सिन स्रावित होता है, तो आपका उम्मीद करते हैं आंसर आ गया होगा कि रिलैक्सिन जो स्रावित होता है वह तो अंडाशय से होता है दोस्तों। इनका ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वह सही आंसर हो जाएगा, रिलैक्सिन स्रावित होता है अंडाशय से। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि महिलाओं के शल्य क्रिया हेतु, सॉरी, यहाँ महिलाओं के शल्य क्रिया द्वारा बांध्यकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि महिलाओं के शल्य क्रिया द्वारा बांध्यकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, तो इसे हम लोग नलिका उच्छेदन के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वो राइट आंसर हो जाएगा, नलिका उच्छेदन। और यहाँ पे प्रश्न है कि नर जर्मिनल कोशिका होती है, तो नर जल जर्मिनल कोशिका कैसी होती है, तो यह द्विगुणित होती है, यानी कि टू, टू एन होती है, याद रखिएगा टू, टू एन, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह सही आंसर हो जाएगा, टू एन द्विगुणित होती है। और यहाँ पे प्रश्न है कि ये तो प्रश्न देखते ही आपको नहीं होता कि हलवा सवाल, यानी कि गोली की तरह मैंने इसको हटा देंगे, यानी कि लगा देंगे कि सुजाक यानी कि गोनोरिया रोग होता है, तो गोनोरिया ये तीन ही क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है दोस्तों, या तो गोनोरिया पूछेगा, या तो सिफिलिस पूछेगा, या तो एड्स पूछेगा। ये तीनों जो होता है ये यौन संचारित रोग होता है। आपके बीच बोर्ड एग्जाम में एक या दो प्रश्नोत्तर यौन संचारित रोग से रहेंगे हंड्रेड परसेंट दोस्तों, हंड्रेड परसेंट। तो ले लीजिए यहाँ से एक नंबर आपका बिल्कुल ही फिक्स है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि हाइड्रोफोबिया एवं एड्स होता है, तो हाइड्रोफोबिया और एड्स, तो एड्स को देखते ही आप वायरस लगाएंगे, न कि इसमें ए, ए और बी दोनों सही है, इसमें तो वो ऑप्शन है ही नहीं दोस्तों। तो एड्स में वायरस के कारण होता है, तो जाहिर सी बात है हाइड्रोफोबिया में ही वायरस के कारण ही होगा, यानी कि विषाणु से कारण होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी जो है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे B C G, B C जी का टीका बच्चों को किस बीमारी के बचाव में दिया जाता है? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि बी सी जी का टीका बच्चों को किस बीमारी के बचाव के लिए दिया जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आ गया होगा कि इसका राइट आंसर जो होगा है वह क्षय रोग। ऑप्शन नंबर जो बी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि निम्नलिखित में कौन सी गाय की नस्ल उच्च दुग्ध उत्पादक की है। तो गाय की कौन सी नस्ल है जो उच्च दुग्ध उत्पादन यानी कि दूध सबसे अधिक कौन सी देती है? तो आपका आंसर आएगा होलस्टीन, जो कि ऑप्शन नंबर जो गोल्डस्टीन के भाई है होलस्टीन, यानी कि यहाँ पे गाय का नाम है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। किसी तरह से आपको याद होना चाहिए दोस्तों, हंसी मजाक तो लाइफ में है तो चलता ही रहता है दोस्तों, जब तक हंसी मजाक ना हो पढ़ने में भी मज़ा भी नहीं आएगा। और यहाँ प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी मछली समुद्र में पाई जाती है? तो समुद्र में पाई जाने वाली कौन सी मछली है? तो Bombay duck is the right answer for this question. कतला तो हम लोग जानते ही हैं कि कतला हो गया, रोहू हो गया, सभी हमारे ही मतलब जगहों में पाई जाती है, तो ये ये सब हम लोग नहीं जानते हैं। तो यहाँ पे बॉम्बे डक जो होता है ये समुद्र में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि संकर की पहचान किसके द्वारा की जाती है? तो संकर की जो पहचान होता है दोस्तों, आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑटो रेडियोग्राफी के द्वारा। ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि जैव व्यवस्था में सबसे सुस्पष्ट इकाई को क्या कहते हैं? तो जैव व्यवस्था में सबसे सुस्पष्ट इकाई को हम लोग कोशिका कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सॉरी डी है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो डी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन वन पारिस्थितिकी तंत्र का एक उत्पादक है? तो इनमें से बताना है कि कौन वन पारिस्थितिकी तंत्र का एक उत्पादक होता है। तो आपका आंसर जो आया है सी, टेक्टोना, जो कि राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल ही सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी। मधुमक्खी पालन को क्या कहते हैं? तो मधुमक्खी पालन को यहाँ पे जो कहते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर दो ए, एपी कल्चर कहते हैं। पीसी कल्चर ये मछली पालन, सेरीकल्चर ये रेशम कीट पालन हो जाएगा। तो apiculture is the right answer for this question दोस्तों। ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। सेशन अच्छी लग रही है इसे लाइक जरूर कर दीजिएगा, तो चैनल पर नए जुड़े हैं जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ प्रश्न है कि कच्चे नारियल का दूधिया पानी होता है, तो कच्चे नारियल का दूधिया पानी जो होता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी है द्रवित भ्रूण कोष, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया कि नील देह सिंड्रोम किसके द्वारा होता है? तो नील देह सिंड्रोम जो होता है दोस्तों यह होता है मेथेनोग्लोबिन के कारण, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे डी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया है कि ऊतक संवर्धन में प्रकट होने वाली विभिन्नताएं हैं, तो ऊतक संवर्धन में होने वाली विभिन्नताएं जो होती है दोस्तों यह होती है सोमाक्लोनल विभिन्नताएं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप प्रश्न को देख रहे होंगे कि वाहित जल मल उपचार हेतु किस स्टेज में सूक्ष्मजीवों का प्रयोग होता है? तो वाहित जल मल उपचार के किस स्टेज में सूक्ष्मजीवों का प्रयोग होता है? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आया होगा ऑप्शन नंबर बी द्वितीयक उपचार, जो कि सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो बी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे इक्यावन प्रश्न आपके सामने है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि नियंत्रक जीन को क्या कहा जाता है? ये काफ़ी वीवीआई प्रश्न है कि नियंत्रक जीन को क्या कहते हैं, तो इसे हम लोग रिप्रेसर जीन के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह तो सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि यूकैरियोट्स में इंटीग्रेटर जीन प्रोकैरियोट्स के किस जीन की तरह कार्य करता है? तो यूकैरियोट्स में इंटीग्रेटर जीन प्रोकैरियोट्स के किस जीन की तरह कार्य करता है? तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आएगा, आया होगा नियंत्रक जीन, जो कि बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। लास्ट में जरूर कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा, क्या इस सेशन को अधिक से अधिक चलाना चाहिए, बोर्ड एग्जाम तक ना हो जाए, यानी कि सत्तर में आप कितने प्रश्नोत्तर जानते थे पहले से, ये जरूर बताइएगा दोस्तों। दालों में अनुपस्थित एमिनो अम्ल को जोड़ा है, तो दालों में अनुपस्थित अमीनो अम्ल का कौन सा जोड़ा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो सी है, मिथियोनिन और cysteine is the right answer for this question. Option number जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे चौदह नंबर प्रश्न को, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि एक जीन के भिन्न रूप को क्या कहते हैं? तो एक जीन के विभिन्न रूप को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा एलील, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से कौन प्राकृतिक वायु प्रदूषक है? तो प्राकृतिक वायु प्रदूषक के रूप में यहाँ पे बताना है कौन सा है। तो उम्मीद करते हैं आपका आंसर आया, आया होगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि सही आंसर हो जाएगा। परागकण भी होता है, ज्वालामुखी से निकली गैस भी और धूल कण भी होता है, जो कि प्राकृतिक वायु प्रदूषक के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि आणविक कैंची जो डीएनए को एक विशिष्ट जगह पर काटता है क्या कहलाता है? तो आणविक कैंची जो डीएनए को एक विशिष्ट जगह पर काटता है तो इसे ही हम लोग रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलेगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे कि द्विनिषेचन प्रक्रिया की खोज किसने ज्ञात की? स्टर्सबर्गर, महेश्वरी या एमी की या नवाश्चिन? तो द्विनिषेचन प्रक्रिया की खोज किसने की? तो नवाश्चिन के द्वारा यह प्रक्रिया की खोज किया गया था। ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा। और इनमें से बताना है कि कौन सी चैन प्रारंभ कोडॉन होता है। प्रारंभ codon A U G, C C C, A U A G और यू डबल यू ए। तो यहाँ पे इनमें से कौन सा प्रारंभ कोडॉन होता है? तो ए यू जी हो जो होता है वह प्रारंभ कोडॉन के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है वह राइट आंसर हो जाएगा। अब बस सीधा से अंत तक जो बने रहेगा और बहुत ही कम प्रश्न है और दस क्वेश्चन है। डीएनए रेप्लिकेशन है, तो डीएनए रेप्लिकेशन जो होता है अर्ध संरक्षित और अर्ध संतत होता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो सी है वह राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। आप अपना आंसर जरूर टाइप करते चलिएगा दोस्तों और लास्ट में जरूर कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि निम्न में से कौन सी जनसंख्या नियंत्रण की जैविक विधि है। तो यहाँ पे बताना है कौन सी जनसंख्या नियंत्रण की जैविक विधि है, तो ये सभी हो जाएगा, यानी कि परजीविता भी हो जाए, बीमारी और प्रेडिशन भी हो, यानी कि D D is the right answer for this question. Option number यहाँ पे डी है वह सही आंसर हो जाएगा।
और यहाँ पे आप देख रहे होंगे प्रश्न को कि मिथेनोजेंस निम्न में से क्या नहीं बनाते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि मिथेनोजेंस निम्न में से कौन क्या नहीं बनाते हैं, तो oxygen is the right answer for this question. यही O2 नहीं बनाते हैं, नहीं तो ये सभी बनाते हैं। और मीथेन को मार्स गैस के नाम से जानते हैं और धान के खेत से जो गैस निकलती है वह मीथेन ही गैस ही निकलती है, याद रखिएगा। महत्वपूर्ण प्रश्न है। और यहाँ पे घन कंद का उदाहरण होता है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि घन कंद का उदाहरण होता है। तो ये प्रश्न देखते ही आपका आंसर आ गया होगा कि कोलोकेसिया यानी कि ओल, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वह सही आंसर हो जाएगा। पौधों में अर्धसूत्री विभाजन होता है तो जड़ के ऊपरी भाग में, परागकण में, एंथर में, तने के ऊपर ऊपरी भाग में और डी है एंथर में। तो पौधे के अर्धसूत्री विभाजन जो होता है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी एंथर। ये ऑप्शन नंबर जो डी है वह सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न पूछ लिया गया कि यूरेसिल किससे संबंधित है, तो ये पहले देख चुके थे, तो ये आरएनए से संबंधित होता है। ऑप्शन नंबर जो ए है और राइट आंसर हो जाएगा। और थायमीन जो होता है वह डीएनए से संबंधित रखता है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर जो ये है वह राइट आंसर हो जाएगा। यह भी प्रश्न देखे थे कि एम्पियर जीन किस किसी प्रतिरोधक क्षमता विकसित करने हेतु उत्तरदायी होता है, तो यह प्रतिजैविक के लिए, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। जरूर कमेंट कीजिएगा कि सत्तर में आप कितने प्रश्नोत्तर जानते थे दोस्तों, जरूर कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कार्बनिक जैविक विकास से पूर्व रासायनिक विकास हुआ था, इनकी अवधारणा किसके द्वारा दी गई थी, तो ये भी देखे थे, तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो राइट आंसर होल्डेन और ओपेरिन के द्वारा दिया गया था। वेलेस्नेरिया के पुष्प होते हैं, तो वेलेस्नेरिया के पुष्प जो होते हैं दोस्तों ये जल, ये होते हैं जल परागित। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे सी है वो राइट आंसर हो जाएगा। पादपों में एम्फीबियन या उभय स्थानिक किससे संबंधित रखता है, तो यह ब्रायोफाइट से। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बी है वो राइट आंसर हो जाएगा। और बीटा लिम्फोसाइट का निर्माण कहाँ होता है, तो ये भी अस्थि मज्जा से होता है। बीटा लिम्फोसाइट का है या टी लिम्फोसाइट का है, तो ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। अफीम किससे प्राप्त होता है, तो अफीम यह जो होता है पपावर के पपावर सोमनीफेरम से प्राप्त होता है। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे ए है वो राइट आंसर हो जाएगा। कोकीन पूछेगा तो कोकीन एरिथ्रोजाइलम कोका से प्राप्त होता है, तो होता है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम लोग सत्तर में सत्तर ऑब्जेक्टिव को देख चुके हैं। लास्ट में जरूर कमेंट।